भाई ये Sri Lanka में टीम इंडिया को हो क्या गया है और ये वाकई क्या टीम इंडिया ही खेल रही है? ये तो धन्य हो भला हो हमारी किस्मत का जो विराट कोहली और rohit sharma को बुला लिया गया, और उसमें भी स्पेसिफिक तौर पर rohit sharma। अगर ये दोनों जो है मजाक मजाक में वापस खेलने ना आते तो, तो मैं सोच भी नहीं पाऊंगा कि टीम इंडिया का, इस टीम इंडिया के नाम के अंडर जो टीम खेल रही है वो Sri Lanka के अगेंस्ट और कितनी मनहूसियत फैलाती। आई मीन, एक होता है कि ऑल ऑफ अ सडन आपके अगेंस्ट जो है कुछ हो गया, और एक होता है कि बार बार हो गया। पहले match में, इसीलिए मैंने पिछली वीडियो पर कहा था, और लगभग ये कार्बन कॉपी या जो है बिल्कुल वापस वैसे ही जो है कारनामा हो गया है जो पहले जो है match में हमने देखा था। आप अपने पहले match की गलतियों से भी नहीं सीखे। इस वीडियो पर हम cric talk में जो है एक एक बंदे के ऊपर बात करेंगे, क्यों शुभमन गिल के ऊपर जो है फिंगर पॉइंट करनी चाहिए, क्यों हम कह रहे हैं कि शुभमन गिल को ड्रॉप करना चाहिए, क्यों rohit sharma ने अकेला ठेका लिया हुआ है, बॉलिंग जो है विकेटें नहीं दे पा रही है, बैट्समैन को बॉलिंग करवाने की कोशिश की जा रही है, बैट्समैन स्पेशली मिडल ऑर्डर जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले रहा है, तब भी आप उसमें एक्सपेरिमेंट्स कर रहे हो, अनसेटल्ड बैटिंग लाइनअप को एक्सपेरिमेंट्स कर रहे हो। आई मीन आप करना क्या चाहते हो? यस, आप कह सकते हो कि भाई ये तो एक नॉर्मल सीरीज है, हम बड़ी जो है गेम के लिए प्रैक्टिस कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, बट अगर आप नॉर्मल गेम्स के लिए प्रैक्टिस भी कर रहे हो उसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी नाम का प्राणी होना चाहिए हर उस इंसान के लिए जो काम कर रहा है, और एक रोड मैप, एक रोड मैप होना चाहिए। आप जो लास्ट गेम में जो है वो अपनी गलतियां की, आप ऐसा समझते हो कि हमने वो तुक्के मारे हैं, इस गेम में वो तुक्के को अलग करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर कभी शिवम दुबे नीचे आ जाता है, कभी ऊपर चले जाता है, कभी अक्षर जो है ऊपर प्रमोट हो जाता है, कभी नीचे हो जाता है, कभी वॉशिंगटन सुंदर से एक्सपेरिमेंट करने लग जाते हो। ये तब एक्सपेरिमेंट्स अच्छे लगते हैं जब आपका नंबर तीन, चार, पांच, छह सेटल्ड हो, आपको पता हो कि आपका एक से लेकर सात तक ये बैटिंग कॉम्बिनेशन है, और उस बैटिंग कॉम्बिनेशन में, सेटल्ड बैटिंग कॉम्बिनेशन में, इन फॉर्म बैटिंग कॉम्बिनेशन में अगर आपको इफ्स एंड बट्स या हेयर एंड देयर करने की जरूरत पड़ी तो कौन हो सकता है आपका वो पिंच हिटर, कौन हो सकता है आपका वो स्लॉगर, कौन हो सकता है आपका वो डिफेंड कर कर रोक कर गेम खेलने वाला। बट इस सिचुएशन में जहां आपको पता है कि आपकी हाथों से जो है चीजें बाहर जा रही हैं, आप जो बंदे जिस पोजीशन के लिए फिट हैं उन्हें तो मौका दे दो, उन्हें भी आप मौका जो है नहीं दे रहे हो। खैर टीम इंडिया की शर्मनाक हार और इस सीरीज को हम जीत नहीं पाएंगे। गौतम गंभीर का तुक्के वाला एरर जो चल रहा है, तुक्के वाला जो कामकार चल रहा है, उसने ये मेक श्योर कर दिया कि आप जो है Sri Lanka के अगेंस्ट जो है टी ट्वेंटी जिस तरह जीते हो हम सबने देखा है, वो भी कन्विंसिंग नहीं माना जाएगा मेरी तरफ से, और हमने उसके बारे में काफी डिस्कस किया है। सिमिलर वनडे में तो आप जीत भी नहीं पाओगे, आपके हारने के जो है ज्यादा चांसेस खड़े हो गए हैं, और जो आपने पहले match में गलतियां की वही आप दूसरे match में गलतियां कर रहे हो। So this needs to stop.
और एक एक बंदे के ऊपर बात करेंगे, केएल राहुल से लेकर शुभमन गिल से लेकर विराट से लेकर रोहित से लेकर अय्यर से लेकर टीम एज अ कॉम्बिनेशन हम बात ऑलरेडी कर चुके हैं। अब सबसे पहला मुद्दा लेकर आते हैं शुभमन गिल का। शुभमन गिल के रन हैं 35 run off 44 ball, strike rate है 80 के आसपास। वेल, पूरे सर्कमस्टांसेस सिनारियो देखोगे तो आप इसमें जो है बहुत ज्यादा गलतियां नहीं निकाल पाओगे और यही उसके फैंस या कुछ जो है लोग कह रहे हैं, maybe reasons whatever, maybe they believe this thing कि भाई शुभमन गिल और क्या करे, उसने अपने 35 रन तो बना दिए, 100 के लगभग की जो है ओपनिंग पार्टनरशिप दे दी, इससे ज्यादा वो क्या करे। नो डाउट यहां पर शुभमन गिल को कंपेयर करना पहले तो दूसरे बैट्समैन के साथ जो मिडल ऑर्डर या लोअर मिडल ऑर्डर पर है, और ये कहना कि उन्होंने भी तो नहीं बनाए, शुभमन गिल ने तो फिर भी बनाए। वेल, जब शुभमन गिल और rohit sharma के बारे में बात होगी तो ओपनिंग स्लॉट के बारे में बात होगी, वो ओपनिंग स्लॉट नंबर 3 के साथ भी कंपेयर नहीं होगा क्योंकि ये ओपनिंग स्लॉट है। फिर उस ओपनिंग स्लॉट के बाद जो है डिस्कस होगा आपके पास ऑप्शंस क्या हैं। और जब हम ये देखते हैं कि शुभमन गिल ने तो 35 रन बनाए हैं 80 की स्ट्राइक रेट पर, और ये कुछ कुछ इंप्रूव होती रहती है बाद में जाकर, उसी के अगेंस्ट rohit sharma ने मारे हैं 64 रन और 44 बॉल्स 145 की स्ट्राइक रेट से। तो आपको एक चीज तो पता लग गई है कि Shubman Gill is the one, और यहां पर हम पूरी टीम से कंपेयर नहीं करने वाले, नहीं बनता भी नहीं है। अगर शुभमन गिल को ऐसी इनिंग खेलनी है नंबर 3 पर आए, विराट कोहली के साथ कंपीट करे ODIs में, यही मैं टी ट्वेंटी में भी जो है कंटिन्यूअसली बोल रहा था और वही बात यहां पर है। शुभमन गिल जिस स्टाइल से खेल रहा है वो rohit sharma के टेम्पो को स्लो डाउन करता है, वो टीम इंडिया के टेम्पो को स्लो डाउन करता है। अगर हम 10 ओवरों में 100 पार कर सकते हैं, अगर हम 15 ओवरों में 150 पहुंच सकते हैं with the help of opening partnership अगर बहुत बढ़िया हो रही है, तो बिकॉज ऑफ शुभमन गिल हम वहां से जो है 1-2 इकोनॉमी पॉइंट से नीचे जाते हैं। 100 रन बनाने की बजाय हम जो है उसे और नीचे जो है ले आते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर हमारी पहली विकेट 13वें ओवर में गिरी है 97 रन पर, तो 97 का उसमें से 64 रन तो रोहित के थे। और इस इनिंग में जो है रोहित भी कभी ऊपर गया स्ट्राइक रेट के एस्पेक्ट से, कभी नीचे थोड़ा सा आने की कोशिश हुई, फिर उसने शूट किया। बट ये सीन जो है गिल के साथ नहीं है। पिछले match में तो इससे भी ज्यादा प्रॉब्लमैटिक था। तो जब आपका नॉन स्ट्राइकर एंड इस तरह जो है टुक टुक करने लग जाता है, और मैं टुक टुक क्यों बोल रहा हूं क्योंकि 80 की स्ट्राइक रेट तो बहुत अच्छी होती है, मैं टुक टुक in aspect in comparison of rohit sharma जो नॉन स्ट्राइकर एंड पर बैटिंग कर रहा है उसका ले रहा हूं। तो वहां पर जो है अगर शुभमन गिल जो है इस तरह बैटिंग करेगा उसका impact non striker end batsman पर पड़ता है। और मैं क्यों ना मानूं कि बिकॉज नॉन स्ट्राइकर एंड पे जो बैट्समैन है वो प्रेशर क्रिएट कर रहा है, वो बॉलर को कॉन्फिडेंस दे रहा है, वो अप्रोच से जो है वो rohit sharma को परेशान कर रहा है, और rohit sharma जो है क्योंकि उस माइंडसेट से है कि मुझे बस पूरी जो है स्ट्राइक रेट और जो है टेम्पो को जो है हाई रखना है, तो उससे प्रेशर और आता है कि भाई ये हल्का सा नीचे हो रहा है नॉन स्ट्राइकर एंड की वजह से, अब मैं इसे फिर से जो है शूट अप करता हूं, वहां पर रोहित को भी प्रॉब्लम हो रही है, तो मैं ये क्यों ना मानूं। तो बेसिकली आपको जो है ये चीज समझनी होगी कि पार्टनरशिप बहुत इंपॉर्टेंट है। एडम गिलक्रिस्ट और मैथ्यू हेडन की जो है एक पार्टनरशिप सबने सुनी होगी, बहुत अच्छी बात है। वहां पर इंपैक्ट क्या था, दोनों की तरफ से इंपैक्ट था, टीम जीतती थी। बट Sri Lanka का एक ओपनिंग प्लेयर था जयसूर्या और आई थिंक गुरुवर्धना, मुझे एग्जैक्टली नाम याद नहीं है, देख लो दूसरे बंदे का नाम तक याद नहीं है। क्यों? क्योंकि मेजर काम जो है जयसूर्या ही करता था उस, उस पारी में, उस पार्टनरशिप में। Sri Lanka जीतती नहीं थी, Sri Lanka ऊपर से अच्छे रन बना लेती थी, ओपनिंग से अच्छे रन बना लेती थी, बट इंपैक्ट के तौर पर जीत जो है वो ज्यादा जो है उन्हें नहीं मिलती थी। वेयर ऑस्ट्रेलियन जब खेलते थे वो एक जीत क्रिएट करते थे। वर्ल्ड लेवल में भी अगर आप देखो ओपनर्स बहुत अच्छे आए हैं, गैरी कर्स्टन एक टाइम पर आया है, एक टाइम पर स्मिथ आया है उनकी टीम से, इसके अलावा जो है और टीम से भी आया है, बट एक एक मैकलम न्यूजीलैंड की तरफ से बाद में ओपन जब करने लगा, बट एक इंपैक्टफुल प्लेयर ही होता था। यहां पर वही प्रॉब्लम है, अगर आप दो इंपैक्टफुल प्लेयर खेलते हो और दो अगर आपके पास नहीं है तो एक ऑप्शन आपके पास बच जाती है कि चलिए हमारे पास तो ऑप्शन ही नहीं है। इस केस में हमारे पास ऑप्शंस हैं। तो व्हेन यू कंपेयर, सबसे पहले बैट्समैन को एज अ ओपनिंग प्लेयर को आप एज अ ओपनिंग प्लेयर ही कंपेयर करना पड़ेगा आपको। मेक नो डाउट कि मिडल ऑर्डर ने नहीं किया तो शुभमन गिल ने इतने किए तो वो जस्टिफाइबल हो जाएगा। नो, ओपनिंग को पहले ओपनिंग प्लेयर से ही जो है आपको लेवलर जो है बात करनी होगी। और जै उसके अगेंस्ट जो है ऑप्शंस क्या हैं, इस वक्त जो सीधे ऑप्शंस हैं वो है आपका आई थिंक जायसवाल। उसके बाद अगर आप अभिषेक वगैरह सोचोगे वो बात की बात है, बट जायसवाल आपका डायरेक्ट ऑप्शन है। राइट लेफ्ट कॉम्बिनेशन भी बन जाता है रोहित के साथ, और रोहित के साथ जायसवाल जब हम जब हमने देखा है, ऐसा नहीं मैं कह रहा हूं रोहित को जो है दबा देता है जायसवाल, बट जायसवाल भी पूरा उभर के आता है। कभी आपने ये नहीं देखा होगा कि रोहित के अगेंस्ट जो है जायसवाल कम जो है साबित हुआ है, नहीं, वो इक्वली जो है साबित हुए हैं। और एट टाइम्स जो है जायसवाल उठकर आया है, ज्यादा बेटर है। तो उस केस में जो है वो एक opening pair, destructive opening pair ऊपर से खत्म कर सकता है, ऊपर से वो स्टार्ट दे सकता है, ऊपर से वो इंपैक्ट क्रिएट कर सकता है। इसलिए शुभमन गिल की जो है क्रिटिसिज्म मैं एटलीस्ट करता हूं, और जो लोगों को समझ नहीं आ रहा है कि क्यों क्रिटिसिज्म होना चाहिए, उसने अपने 35 रन तो बनाए हैं। इसलिए पहले आपको कंपैरिजन सिर्फ एज अ ओपनर करना होगा, दूसरा आपको दूसरे ओपनर के साथ जो है कंपेयर करना होगा। यही रोहित की जगह हमारे पास कोई अंड शंड जो है बैट्समैन होता, लाइक बाबर आजम जो है पाकिस्तान का, लाइक रिजवान जो है पाकिस्तान का, लाइक एक्स वाई जी कोई भी जो है, आई थिंक Sri Lanka का ओपनर भी जीरो पर आउट हुआ है, अगर ऐसा लल्लू शल्लू जो है कोई ओपनर होता तब गिल इस तरह की पारी खेलता तो जस्टिफाइबल हो जाता। क्यों? कि तब हम कहते कि भाई हमारे पास तो ओपनर नहीं है ना, तो गिल को संभालना पड़ता है, तो इसलिए ये हो जाता है वो हो जाता है। यहां पर आपके पास दी rohit sharma ओपन कर रहा है और दी rohit sharma in form impact create कर रहा है, तो उसके इंपैक्ट को आपको पुश करना होगा, ना कि उसे डाउन करना होगा। इसलिए शुभमन गिल के ऊपर क्रिटिसिज्म हो रहा है। और बिलीव मी, अगर आप रोहित के साथ जायसवाल खड़ा होगे, राइट लेफ्ट है, राइट और लेफ्ट का कॉम्बिनेशन मिल जाएगा, और उसके अलावा दोनों एक डिस्ट्रक्टिव पावर्स, मैं ये नहीं कह रहा हूं वो मारेंगे, मैं कहता हूं दोनों जीरो फॉर टू कर कर चले जाएं, बट उसके बाद एक settled middle order like Virat Kohli आएगा, लाइक अय्यर आएगा, तो उन्हें पता होगा कि भाई वो शून्य पर दो विकेटें डाउन होकर आए हैं और अब उन्हें इनिंग बिल्ड करनी है, उन्हें पता है। यही वो अगर सौ रन डेढ़ सौ रन बनाकर जाएंगे, उन्हें पता है कि उन्हें गो विद द फ्लो करना है, तो ये डिफरेंस क्रिएट होता है। इस केस में क्या प्रॉब्लम है जब आपके दोनों ओपनर्स, और हाँ एक चीज ये भी नहीं भूलनी चाहिए कि अगर रोहित और गिल बैटिंग करता है तो और रोहित आउट हो जाता है तो विराट कोहली और गिल जिस तरह बैटिंग करेंगे वो पहले तो विराट कोहली सेटल होगा, गिल सेटल हो रहा है और रिस्क कोई ले नहीं रहा है। यही अगर रोहित और जायसवाल जैसा कोई बैटिंग करेगा तो इवन अगर रोहित आउट हो जाता है तो विराट कोहली के आने पर विराट कोहली को एक्स्ट्रा टाइम मिलेगा और जायसवाल जैसा जो है अपना फ्री फ्लो चलता रहेगा, स्कोर बोर्ड जो है वो रुकेगा नहीं और विराट कोहली को टाइम मिलेगा। दिस इज द प्रॉब्लम, क्योंकि अगर शुभमन गिल जो है उसी तरह टिप टिप कर कर जो है खेलता रहेगा, विराट भी उसी तरह खेलेगा जो कि नंबर तीन जो है कर सकता है, तो आप जो है एडिशनल प्रेशर और डाल रहे हो। So this is the sole reason, this is the reason कि क्यों शुभमन गिल के ऊपर उंगली मैं तो उठा रहा हूं, और जिन लोगों को समझ नहीं आ रहा है, लॉजिक समझ आया होगा, आई होप आया होगा। स्टैट्स रिकॉर्ड्स देखने के लिए बहुत अच्छे हैं, बट शुभमन गिल को यह अंडरस्टैंड करना होगा। ऐसा नहीं है शुभमन गिल बैटिंग नहीं कर सकता, बट जिम्बाब्वे सीरीज में उसने बता दिया कि वो कितना इनसिक्योर है, और कप्तानी के तौर पर भी उसके जो हाल चाल है हमने देख लिए हैं। जबरदस्ती वाइस कप्तानी देकर अगला पांच दस साल बनाकर सोचकर प्रिंस बनाकर उसे जो है नाम देकर एंड ऑल दैट, इस तरह का जो है कार्य जो ये टीमें कर रही हैं, I think this is not done. उसके बाद विराट कोहली आते हैं। वेल, विराट कोहली का एक ऐसा स्ट्रेचर है, अगेन ये फेलियर माना जाएगा, चौदह रन मारे हैं तो ये फेलियर माना जाएगा, मेक्स नो जो है doubt about it. Virat Kohli have to improve. अभी विराट कोहली की प्रॉब्लम या हमारी प्रॉब्लम क्या है कि विराट कोहली ने फेलियर हुआ है तो हम उसे जो है ये कह सकते हैं कि उसका फेलियर हुआ है। अब विराट कोहली की क्या जगह में कोई डाउट है? नहीं। क्या विराट कोहली के नंबर पर कोई डाउट है? नहीं। क्या विराट कोहली के कैलिबर में कोई डाउट है? नहीं। तो विराट कोहली के ऊपर कुछ कह नहीं सकते। तो ये वो एक नंबर है, एक वो एक इंसान है जिसे हम कुछ नहीं कह सकते because of the various reasons. और विराट कोहली अपना नाम अपनी परफॉर्मेंस से लिखवाता आया, ऐसा नहीं है दो मैचेस में नहीं चला तो ये निकल जाएगा। नॉट लाइक शुभमन गिल ऊपर कि रिकॉर्ड भी भला ही आपकी जो है फेवर कर रहे हो, बट ना वो टीम को हेल्प कर रहा है, ना वो टीम की जरूरत है, competition this and that. Virat Kohli is in safe spot. तो विराट कोहली के ऊपर जो है क्रिटिसिज्म नहीं कर सकते because we need him, team needs him, और जो वो कर रहा है जैसे वो कर रहा है वी ऑलरेडी नो कि it is matter of time, crucial stages में वो काम कर जाएगा। यहां पर क्रिटिसिज्म करना होगा पहले तो गौतम गंभीर के तुक्का जो काम करते रहते हैं, और दूसरा मिडल ऑर्डर। मिडल ऑर्डर में मुझे लगता है चौथे नंबर पर जो है जो जो, जो टीम खिला रहे हो एक एक क्लियर सिचुएशन है कि अय्यर आएगा चौथे पर, के राहुल आएगा पांचवें पर। इसमें सोचना, इसमें समझना और इसमें देखना कितनी जो है बहुत जो है बड़ी बात है नहीं है। अब इसमें आप कभी शुभम दुबे को डालोगे, कभी अक्षर को डालोगे, कभी वॉशिंगटन सुंदर को डालोगे, प्लेयर्स के नंबर जो है हिलाओगे, जो प्लेयर्स फॉर्म में नहीं है उन्हें हिलाओगे। क्या आप उन्हें प्रोटेक्ट कर रहे हो कि किसी तरह 20 30 40 50 रन जो है कोई मार जाए और इन्हें जो है सेफ जोन मिल जाए? भाई ये टेल एंडर्स नहीं है, ये रेगुलर प्लेयर्स हैं। और गेस what, अय्यर हो गया चाहे राहुल हो गया, हम जितना मर्जी कहते रहें, ये अपनी जगह जो है परफॉर्मेंस के बेसिस पर पक्की ना माने। इस टीम को अभी भी जरूरत है एक सॉलिड नंबर चार, नंबर पांच की और मे बी नंबर छह की भी। और और ये जो केएल राहुल है विकेट कीपिंग के जो है रीजन की वजह से जरूर जो है कहीं ना कहीं आप कह सकते हो रीजन जो है बच जाता है, बट आपको इस तरह प्रोटेक्ट नहीं करना चाहिए। एग्जाम्पल के तौर पर शिवम दुबे भी ऊपर आया है, अक्षर भी जो है ऊपर आया है, which is absolutely pathetic. I mean Shivam Dube चार पर, अक्षर पांच पर, करना क्या चाहते हो? क्या आपका जो ये केएल राहुल है, श्रेयस अय्यर है, ये पूरी तरह से सेट है? क्या ये पूरी तरह से जो है ये रेगुलर है? क्या ये पूरी तरह से जो है फॉर्म में है? क्या आप एक्सपेरिमेंट्स वाकई में चौथे और पांचवें पर एक्सपेरिमेंट किया जा सकता है क्योंकि आपके जो है बैट्समैन पूरी तरह से जो है केपेबल हैं इस वक्त और पूरी तरह से रन मशीन बने हुए हैं? नहीं बॉस, नहीं। इस वक्त श्रेयस अय्यर को अपनी फिटनेस दिखानी है, चेक करवानी है, 50 ओवर फॉर्मेट खेलकर दिखाना है और श्रेयस अय्यर का चांस टेस्ट मैचेस में भी बनता है। तो इसलिए उसका यहां पर जो है पूरा ज्यादा खेलना, ज्यादा कॉन्फिडेंस देना उसकी स्पॉट के लिए बहुत जरूरी है। बट क्या उसे प्रोटेक्ट कर कर गौतम गंभीर कुछ फेवर कर रहा है? केएल राहुल, केएल राहुल का जो है बहुत लोगों को लगता है सिर्फ और सिर्फ क्रिटिसिज्म होना चाहिए क्योंकि उसने वर्ल्ड कप में जो गंद मचाया था, और वैसे भी मशहूर है ना, जहां मसले बड़े होते हैं केएल राहुल वहां नहीं खड़े होते हैं, यहां तो मसले भी बड़े नहीं थे। बट केएल राहुल का क्रिटिसिज्म सिर्फ उस वर्ल्ड कप की वजह से नहीं है, ओवरऑल जो वो पीछे से करता आया था उस वजह से वो pile up pile up pile up होता रहा। और we know pressure situations में केएल राहुल क्या करता है। वैसे वो सीधे शॉट्स खेलता है, जब जरूरत नहीं थी उठा आड़ा टेढ़ा खेलने की, दोनों इनिंग्स में जो है, दोनों मैचेस में उसने आड़ा टेढ़ा पंगा लिया है। तो केएल राहुल सिर्फ और सिर्फ विकेट कीपिंग की वजह से जो है बचा हुआ है और कुछ सिफारिशों की वजह से जो है वो पीछे से बचा हुआ है, तो उसकी भी स्पॉट जो है यहां पर नहीं है। एक बार बैठा है रियान पराग, अब जो इतना मतलब वो भी सिफारिशी बैठा है वहां पे, और इतना जो है टीम ने परफॉर्मेंस ऐसी की है कि कोई और कुछ बात करता है या नहीं, शिवम दुबे की जगह रियान पराग को लाने की बातें हो रही हैं। यार शिवम दुबे से तुम बॉल नहीं डलवा रहे हो, शिवम दुबे को तुम उसका जो रोल है जो 6 7 8 पे जहां भी उसे लाना है डिपेंडिंग ऑन योर सिचुएशन, क्योंकि पांच आपका जो है रोहित, आपका गिल, कोहली, उसके बाद आपका श्रेयस अय्यर, राहुल, पांच तो यहीं पर हो गए हैं। छठे पर आप अक्षर खिला सकते हो, सातवें पर आप जो है आप जो है खिला सकते हो दुबे को। दुबे का काम क्या है? आकर जो है हिट करना, आकर जो है इनिंग खेलना। फर्स्ट match में वो कोशिश किया था और उसने किया। बॉलिंग में आप उसे मौका नहीं दे रहे हो, बैटिंग में आप उसे जो है शफल मार रहे हो, आप सेटल करना ही नहीं चाह रहे हो, आप उन बंदों को उन स्पॉट्स पर खेलने ही नहीं दे रहे हो जिन नंबर पर उनका बनता है और उन्हें खेलना चाहिए। क्या आप ये जानबूझकर कर रहे हो कुछ प्लेयर्स को सेटल करने के लिए, कुछ प्लेयर्स को चांस देने के लिए, या कुछ प्लेयर्स को प्रोटेक्ट करने के लिए, या आपके दिमाग में वो एक्सपेरिमेंट्स के नाम का जो फितूर आया हुआ है, एक्सपेरिमेंट्स करो, ढंग के करो। पिछले वीडियो पर भी मैंने यही कहा था, ढंग के एक्सपेरिमेंट्स करो। और इस तरह जो है, अब शिवम दुबे को हटाकर रियान पराग को लाने की बातें हो रही हैं कि स्पिन मिलेगा भी स्पिन मिलेगा। भाई शिवम दुबे दो ओवरों में दस रन देकर गया है, और क्या बच्चे की जान लोगे? आठ ओवर डलवाओ, दस ओवर डलवाओ, दस ओवरों में साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, सौ डल, उसे पढ़ने दो एक बार, दो बार पढ़ने दो। अगर वो रेगुलरली इतनी मार खाएगा तो उसे मौका मत दो। अगर वो आपके लिए क्रूशियल स्टेजेस में विकेट भी निकाल रहा है, क्रूशियल स्टेजेस में आपकी हेल्प भी कर रहा है, इकोनॉमिकली भी ठीक है, तो आप उसे मौका क्यों नहीं दोगे? क्यों आप जो है एक सेटल टीम को सेटल नहीं होने दोगे? एक अच्छी टीम को क्यों इतना बर्बाद कर रहे हो? स्पिन आप नहीं खेल पा रहे हो, आपके पास सबसे बढ़िया स्पिनर खेलने वाला मुझे लगता है अय्यर ही था, उसके बाद केएल राहुल के लिए कोई बड़ा मसला नहीं था, तो आप क्यों बैटिंग लाइन आपको हिलाओगे? क्यों शिवम दुबे जो एक पाटा विकेट पर जो है स्पिनर्स को अच्छा खेलता है उसे आप स्पिन स्पेशलिस्ट मान लोगे? क्यों? क्या आप जानबूझकर शिवम दुबे को खराब कर रहे हो फिर से, जैसे आपने प्रीवियसली कई बंदों को किया है? क्या आप जानबूझकर ये कर रहे हो? अब तो मुझे डाउट होता है। उसके बाद वर्ल्ड कप में आप जो है ये आपका अक्षर पटेल को जो है ऊपर भेज सकते हो। नॉर्मल गेम्स में आपको शिवम दुबे याद आता है, नॉर्मल गेम्स में आपको वॉशिंगटन सुंदर याद आता है। What for? अक्षर पटेल लगभग एक श्योरिटी है इस टीम में, because of his batting, because of his bowling, because of his fielding. उसे ट्राई करो यार, पिंच हिटिंग के तौर पर अगर करना ही है, बाकियों को कुछ छेड़ रहे हो यार। I can't believe. उसके अलावा जो है टेल के ऊपर तो क्या बात करें, बट इनकी बॉलिंग के ऊपर जरूर बात करनी होगी। जिस तरह की बॉलिंग की एफर्ट, अब रोहित इसमें भी दो ओवर डालकर निकल गया। ओ भाई रोहित दो ओवर डाल के निकल गया, शिवम दुबे के आठ ओवर पड़े थे, एक ओवर अक्षर का पड़ा था, एक ओवर अर्शदीप का पड़ा था, दो ओवर सिराज के पड़े थे। तो ये सारे क्या देखने के लिए रखे हैं? क्या तुम मुझे ये बता रहे हो कि शिवम दुबे ने दो ओवर डाले हैं दस रन देकर, रोहित ने दो ओवर ग्यारह रन देकर दिए हैं, रोहित ज्यादा बेटर जो है या बराबरी का बॉलर है शिवम दुबे से? दैट मींस आप बना नहीं रहे हो, आप बनाना चाहते नहीं हो, नियत में खोट है, और जब नियत में खोट होता है रिजल्ट ऐसा होता है। तो गौतम गंभीर जी आपसे हाथ जोड़कर बेनती है, आप जो है ये मत सोचिए कि अपने जो है पर्सनल एजेंडाज या पर्सनल कुछ आपने करना है। सबसे पहले address the opening situation. Middle order को अगर वैसे मैं कन्विंस नहीं हूं जो आप मिडल ऑर्डर करवाते हो, जो प्लेयर्स आप खिलाते हो, बट कोई बात नहीं, आपको लगता है आपको एक्सपीरियंस ज्यादा है, बिल्कुल है, और आपको लगता है ये परफॉर्म करेंगे बहुत अच्छा, तो इनका लाइनअप, इनके बंदे को मत छेड़ो, हर बंदे को उसके स्पॉट पर काम करने दो। उसके बाद जो ऑलराउंडर्स हैं, आपको पता है ऑलराउंडर्स में अक्षर नंबर वन पे है, नंबर टू पे शिवम दुबे है, नंबर तीन पे आपका वॉशिंगटन सुंदर है, इन्हें उस लाइनअप पे रखो। बॉलिंग में इन्हें उतना ही चांस दो जितना आप मैक्सिमम देना चाहते हो। इन सभी से कुछ नहीं होगा तो पार्ट टाइमर से जो है आपने पंगेबाजी लेना, और वो भी पार्ट टाइमर वो होना चाहिए जो एक्चुअली पार्ट टाइमर हो। rohit sharma से बॉल करवा रहे हो जिसने कभी नहीं करनी है, जो खुद बोल चुका है कि भाई मेरे शोल्डर में प्रॉब्लम थी इसलिए मैंने छोड़ी थी, दोबारा उसका जो है कोई इंजरी मत ले आना।
अय्यर खुद जो है इंजर्ड हुआ हुआ रहता है, आपका के राहुल कीपिंग कर रहा होता है, आपका रोहित की वैसी प्रॉब्लम है, गेल ही बचा फिर। गेल क्योंकि पिछले match में एक्सपेंसिव हो गया था, इस match में आपने बॉलिंग नहीं दी। क्या कर रहे हो यार, क्यों कर रहे हो? Sri Lanka जिसकी मुझे लगता है ये फ्रंट लाइन टीम भी नहीं है, पता नहीं ये टीम खेलती भी है नहीं, क्या है, क्या मनुष्यों की तरह यार इससे हार गए यार, अच्छा लगता है क्या? इमोशंस होते हैं भाई, टीम की ये परफॉर्मेंस देखकर बुरा लगता है भाई। बाकी हम यहाँ पर एज अ Cricket fans बातें करते हैं, अगर आप भी हैं cricket fan, come join me, subscribe the channel.